हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। छः हफ्ते की प्रेगनेंसी में hcg हार्मोन के लेवल्स कितने होने चाहिए ये तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे ही, साथ ही हम ये भी जानेंगे कि hcg हार्मोन क्या होता है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है प्रेगनेंसी में, किन कारणों से hcg हार्मोन के लेवल्स कम हो जाते हैं और इसको किस तरीके से ठीक किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि hcg हार्मोन होता क्या है। hcg का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन। ये कब रिलीज होता है? जब आपका एम्ब्रियो आपकी यूट्राइन लाइनिंग से चिपक जाता है, जिस प्रोसेस को इम्प्लांटेशन बोलते हैं। इम्प्लांटेशन के बाद प्लेसेंटा में से ही hcg हार्मोन रिलीज होता है। इसका काम क्या होता है? ये आपकी बॉडी को प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रिलीज करते रहने के लिए कमांड करता है या बताता है। प्रोजेस्ट्रॉन की क्या इंपॉर्टेंस है? प्रोजेस्ट्रॉन अगर रिलीज होता रहेगा तो ये आपकी जो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग है, आपकी यूट्रस की लाइनिंग है, उसको गिरने से या झड़ने से रोकता है, जिससे कि आपकी प्रेगनेंसी जो है वो मेंटेन रहती है। अब प्रेग्नेंट महिलाओं की यूरिन में और उनके ब्लड में hcg हार्मोन मौजूद होता है। आपकी जो यूरिन प्रेगनेंसी डिटेक्शन किट्स होती हैं वो इसी हार्मोन को डिटेक्ट करके आपकी यूरिन में ये बताती हैं कि आपका जो प्रेगनेंसी टेस्ट है वो पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। लेकिन जो इसकी प्रिसाइज एग्जैक्ट वैल्यू होती है या लेवल होता है hcg का, वो आपको ब्लड टेस्ट के द्वारा ही पता चलता है। अब स्टैंडर्ड hcg levels क्या होते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, इसकी कोई फिक्स्ड वैल्यू नहीं होती है क्योंकि हर महिला का प्रेगनेंसी के लिए रिस्पॉन्स अलग होता है। तो ये एक वाइड रेंज होती है hcg हार्मोन के लेवल्स की, हर वीक ऑफ प्रेगनेंसी में कितना होना चाहिए। तो इसका चार्ट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं की बॉडी में hcg हार्मोन के levels 10 to 12 weeks of pregnancy तक बढ़ते रहते हैं। इसके बाद ये बढ़ते नहीं हैं उस तरीके से और किसी-किसी में कम भी हो सकते हैं। इसीलिए ऐसा होता है कि प्रेगनेंसी के जो पहले 12 हफ्ते होते हैं उसमें नोजिया, वॉमिटिंग महिलाओं को ज़्यादा होती है, जबकि जब ये जो पीरियड है 12 हफ्ते का ये बीत जाता है तो इन प्रॉब्लम्स में काफ़ी कमी आ जाती है। शुरुआती जो दौर होता है प्रेगनेंसी का, इसमें hcg हार्मोन के लेवल्स काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हैं। ये हर 2-3 दिन में दुगने हो जाते हैं। अगर आपके डॉक्टर ने आपका hcg लेवल टेस्ट करवाया है और उसमें वो नॉर्मल रेंज से कम आता है तो एक ही रीडिंग से कुछ पक्के तौर पे नहीं कहा जा सकता। इसके लिए आपके डॉक्टर्स हर 2-3 दिन पे आपके टेस्ट को रिपीट करके देखना चाहेंगे कि आपके जो हार्मोन के लेवल्स हैं वो बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे। इसलिए अगर आपकी अभी एक सिंगल रीडिंग हुई है, आपका ब्लड टेस्ट हुआ है hcg हार्मोन के लेवल्स के लिए और उसमें कम आया है, तो अभी घबराने की बात नहीं है। एक रीडिंग से कुछ कहा नहीं जा सकता है जब तक कि कुछ दिनों के अंतर पे रिपीटेड ब्लड टेस्ट किए जाते हैं और उनके लेवल्स को कंपेयर किया जाता है, तभी कुछ निश्चित तौर पे कहा जा सकता है। अब हम ये जान लेते हैं कि किन कारणों से hcg हार्मोन के लेवल्स कम आते हैं आपके टेस्ट में। हर बार ये कोई चिंता का विषय नहीं होता है, इसलिए अगर आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपका एक रीडिंग में नॉर्मल रेंज से कम आ रहा है hcg का लेवल, तो आप घबराइए मत। कई महिलाएं ऐसी हैं जिनके कि पहले लो hcg levels थे, उन्होंने बाद में चल के हेल्दी बेबीज को डिलीवर किया है।
इसलिए ये पैनिक करने की कोई बात नहीं। अब हम लो hcg levels के कारण जान लेते हैं। पहला कारण जो आमतौर पे मिलता है लो hcg levels का वो होता है कि आपकी जो जेस्टेशनल एज है आपके बेबी की वो गलत कैलकुलेट हो गई है, क्योंकि जो एज होती है जेस्टेशनल एज वो आपके लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड का जो पहला दिन होता है, वो जो डेट होती है उससे कैलकुलेट होती है। तो या तो जिन महिलाओं के इरेगुलर पीरियड्स होते हैं उसमें इसमें मिस्टेक हो सकती है कैलकुलेशन में, या एक कारण ये भी हो सकता है कि अगर आपको ठीक से याद नहीं है कि आपकी लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड की डेट कौन सी थी, तो अगर आपकी प्रेगनेंसी जितनी आप सोच रहे हैं उतने वीक्स की नहीं है, कम वीक्स की है एक्चुअली, तो वो आपको एक लो लेवल दिखाएगा hcg टेस्ट में। तो अगर लो लेवल्स आते हैं आपके hcg हार्मोन के ब्लड टेस्ट में तो दो स्टेप्स लेने होते हैं। एक तो ये कि आपका अल्ट्रासाउंड के द्वारा देखा जाएगा कि आपकी जेस्टेशनल एज एक्चुअली में है क्या बच्चे की, और दूसरी चीज़ ये कि आपके कुछ कुछ दिन छोड़ के आपके जो ब्लड टेस्ट हैं hcg के उसको रिपीट करके देखा जाएगा कि लेवल्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं ठीक से कि नहीं। दूसरा कारण जो हो सकता है अगर आपके लो hcg levels आ रहे हैं नॉर्मल से, वो है मिसकैरेज। ये ये इंडिकेट कर सकता है कि या तो ऑलरेडी मिसकैरेज हो चुका है या फिर होने वाला है। इस कंडीशन में आपके कुछ सिम्टम्स भी आएंगे लो hcg levels के साथ, जैसे कि आपको वेजाइना में से ब्लीडिंग हो सकती है, आपको एब्डोमिनल क्रैम्प्स हो सकते हैं, पेन हो सकता है अपने लोअर एब्डोमेन में, आपके वेजाइना में से टिश्यूज़ के पीसेस या फिर क्लॉट्स, खून के थक्के आ सकते हैं, पिंक कलर का म्यूकस डिस्चार्ज हो सकता है वेजाइना में से, और जो आपकी प्रेगनेंसी के सिम्टम्स अभी तक अगर आपको अपनी बॉडी में दिख रहे थे, नोजिया या वॉमिटिंग, वो एकदम से सिम्टम्स रुक जाते हैं। अगला कारण जो हो सकता है वो है ब्लाइटेड ओवम। इस कंडीशन में क्या होता है कि फर्टिलाइज्ड एग आपके बच्चेदानी की जो लाइनिंग होती है यूट्रस की, उससे चिपक तो जाता है लेकिन ग्रो नहीं करता है। तो ऐसी प्रेगनेंसी भी जनरली वेस्ट हो जाती है, आगे चल के आपका पीरियड आ जाता है। कई बार ये इतनी अर्ली स्टेजेस में होता है प्रेगनेंसी के कि आपको पता भी नहीं चलता है कि आपकी प्रेगनेंसी हुई है और आपका पीरियड आ जाता है। अगला कारण जो काफ़ी सीरियस होता है लो hcg levels का वो है एक्टोपिक प्रेगनेंसी। नॉर्मली जो एम्ब्रियो होता है वो आपके यूट्रस में इम्प्लांट होता है, लेकिन अगर ये फेलोपियन ट्यूब्स में इम्प्लांट हो जाता है या यूट्रस के अलावा किसी और जगह इम्प्लांट हो जाता है तो उस तरीके की प्रेगनेंसी को एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोलते हैं, जिसमें कि सबसे कॉमन ट्यूबल प्रेगनेंसी होती है, यानी कि ट्यूब में बच्चा इम्प्लांट हो जाता है। अब ट्यूब आपकी इतनी स्ट्रेचेबल नहीं होती है कि वो बढ़ते हुए बच्चे को अकोमोडेट कर पाए, तो एक स्टेज ऐसी आती है कि जब आपकी ट्यूब रप्चर हो जाती है, अगर टाइम से आपका एक्टोपिक प्रेगनेंसी का डायग्नोसिस नहीं बनता है तो इसमें कुछ सिम्टम्स आते हैं जिससे कि आप पहचान सकते हैं कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी हुई है या इमरजेंसी है इस वक्त, क्योंकि जब रप्चर हो जाती है ट्यूब तो तुरंत आपको हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है वहाँ पे। तो इसमें क्या सिम्टम्स होते हैं, आपको हैवी वेजाइनल ब्लीडिंग हो सकती है, आपको पेन हो सकता है अपने लोअर एब्डोमेन में, स्पेशली एक साइड में शुरू होकर वो पेन स्प्रेड करता है। इसके अलावा अगर इंटरनल ब्लीडिंग हुई है, आपकी रप्चर हुई है आपकी ट्यूब, तो आपको कंधे में दर्द होता है, जो कंधे की टिप होती है, शोल्डर टिप होती है, वहाँ पे दर्द होता है, इसलिए क्योंकि जो ब्लड रिलीज हुआ होता है आपके अंदर वो आपके डायफ्राम को इरिटेट करता है, तो उसकी वजह से आपको ये पेन महसूस होता है। इसके अलावा अगर आपको इंटरकोर्स के टाइम पे पेन हो रहा है या फिर जब डॉक्टर आपका पेल्विक एग्जामिनेशन करते हैं तो आपको पेन होता है, आपको चक्कर आता है, डिजीनेस होती है और शॉक के सिम्टम्स आपकी बॉडी में नजर आ सकते हैं। अगर ये सिम्टम्स हैं तो आपको तुरंत हॉस्पिटलाइज होना ज़रूरी होता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके ट्रीटमेंट की, यानी कि अगर आपके लो hcg levels हैं तो इसको ट्रीट किस तरीके से किया जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि कॉज क्या है। जैसे कि मैंने आपको बताया, कई बार तो खाली ये गलती होती है, मिसकैलकुलेशन हो जाता है आपके जेस्टेशनल एज का, तो उस कंडीशन में तो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, वो चिंता का कोई विषय नहीं है। लेकिन अगर जैसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी की वजह से हुआ है तो एक्टोपिक प्रेगनेंसी के लिए तो आपका जो एम्ब्रियो है उसको रिमूव करना पड़ेगा आपकी ट्यूब में से, वो बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा अगर आपका मिसकैरेज ऑलरेडी हो चुका है तब कुछ किया नहीं जा सकता उसमें ट्रीटमेंट, उसमें यही किया जा सकता है कि या तो आपको अगर आपका सारे टिश्यूज़ जो हैं वो रिमूव हो गए हैं आपके यूट्रस में से ऑलरेडी, तो उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर कुछ टिश्यूज़ अंदर हैं तो आपको दवा दी जा सकती है ताकि वो एक्सपेल आउट हो सकें, या फिर अगर दवा से भी नहीं हो पाता है एक्सपल्शन तो फिर आपका सर्जिकली थोड़े वो जो रिमेनिंग टिश्यूज़ हैं आपके यूट्रस के अंदर वो रिमूव किए जाएंगे। अगर लो hcg levels की वजह से आपका मिसकैरेज हुआ है तो आप निराश मत होइए। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप आगे चल के प्रेग्नेंट नहीं हो सकती या एक हेल्दी बेबी को डिलीवर नहीं कर सकती। आप बिल्कुल कर सकती हैं आगे चल के। अगर आपकी एक्टोपिक प्रेगनेंसी हुई है और बाय चांस आपकी ट्यूब रिमूव करनी पड़ गई है तो भी आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, जब तक कि आपकी दूसरी ट्यूब जो है वो सही सलामत है तो बिल्कुल आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस आगे बने रहते हैं। तो होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ यूजफुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले प्रेगनेंसी से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मेरे चैनल को सपोर्ट करने का एक और तरीका है, आप वो ब्लू ज्वाइन बटन प्रेस करके चैनल के मेंबर बन सकते हैं। गोल्ड मेंबरशिप ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, खाली fifty nine rupees per month उसका चार्ज होता है, तो आप इस तरीके से भी चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।